बिहार में तापमान लगातार गिरता जा रहा है। एक तरफ कोरोना काल है तो दूसरी तरफ तापमान के गिरने के कारण बाजार में जो है चहलकदमी और सरगर्मियां कम होती जा रही है। लेकिन चुनाव की अगर बात कर ले तो चुनाव की सरगर्मियां जो हैं वो लगातार बढ़ती जा रही है। अभी थोड़े दिन पहले ही बिहार में पंचायत चुनाव संपन्न हुआ और अब जो है बिहार में नगर निगम का चुनाव होने जा रहा है। कब हो जा कब होगा ये चुनाव, इसकी तिथि की अभी घोषणा नहीं हुई है, लेकिन तैयारियां जो है वो जोरों शोरों पर है। इसी सिलसिले में आज हम आ चुके हैं राजधानी पटना के वार्ड नंबर बासठ में। यहाँ के वार्ड पार्षद तारा देवी हैं और उनके बेटे रोशन जी हैं। हम उनसे विस्तार से बातचीत करेंगे कि पाँच साल कैसा रहा और इस बार जीत को लेकर के क्या कुछ रणनीति होगी इनके पास। तारा देवी जी, आपका लाइव बिहार में स्वागत है। मैडम, पाँच साल कैसा रहा?
बहुत अच्छा रहा पाँच साल।
विकास की नज़र से देखा जाए तो कहाँ पर आपने विकास को पूरा किया और कहाँ पर कुछ चीज़ें छूट गई, क्या छूटा, क्या पूरा किया आपने?
पूरा किए हैं कि बाढ़ संख्या बासठ में पहले तो मतलब जगदेव पार्क पूरा खंडर था तो उसका सबसे पहले तो उसका मतलब निदान किए पूरा सफ़ाई किए, पूरा करवाए अच्छा से फूल पौधा सब अच्छा से लगे एकदम हरा भरा रहा कि हाँ देखते बनता है जनता को भी अभी मतलब कहता है कि हाँ तारा देवी जी को हम इतना वोट दे करके जिताए हैं तो सबसे पहले पार्क पार्क में उजाला किया किया है बहुत अच्छा हाँ।
हम्म, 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 हम्म। एक पार्क जगदेव पार्क है, उसका जीर्णोद्धार का कार्य आपने किया।
हाँ उद्धार किए बहुत अच्छा किए हाँ।
आ, इसके अलावा
इसके अलावा मतलब सबमर्सिबल बोरिंग वहाँ अथी कुछ बोलता है नगर नगर निगम के मेयर साहब से मतलब बहुत किए योजना किए कि मतलब मेरे वार्ड में बड़ा वाला बोरिंग नहीं है जो दीजिए तो वही बहुत बहुत लेटर भी भेजे, बहुत बोले, बहुत किए तो जाते जाते करते करते लेटर देते देते ठीक है तारा जी हम देते हैं तो वही दो गो बोरिंग बड़ा वाला दिए हैं सबमर्सिबल तो यहाँ दाता साहब जो लगा हुआ और एक सिटी स्कूल में लगा हुआ।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, ये कब की बात है?
ये पाँच छः सात महीना हो गया, आठ महीना।
सात महीना पहले इन दोनों चीज़ों को कंप्लीट किया गया। नली गली का निर्माण का कैसा रहा योजना?
नली गली का तो पूरा बाढ़ संगे बाढ़ में पूरा नाला बहुत मतलब सकेता था, बहुत अच्छा नहीं था तो बहुत उधार किए, जितना जितना नाला भी ऐसे ही पर रोड पर पानी बहता था तो वही नाला में नया नया नाला बनवाएँ और रोड भी ढलैया किए, पाइप लाइन से पूरा विस्तार करवाए, रोड भी ढलैया करवाए, बहुत अच्छा।
हम्म, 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 हम्म,
इधर ये पट्टी बेगमपुर भी और वहाँ चौक शिकारपुर नाला पर है, यहाँ अथी जल्ला के महावीर जी से लेकर के और वह बाल लीला है गुरुद्वारा, वहाँ तक के बाढ़ संख्या बासठ मेरे पड़ता है वार्ड तो वहाँ तक मतलब पूरा हाँ हाँ हाँ।
हम्म। पूरे पाँच पूरे पाँच साल में आपने कहीं ना कहीं विकास का काम किया।
हाँ।
कोई ऐसा जगह छूट गया हो जहाँ पर विकास अधूरा रहा हो, उसको लेकर के दिल में एक ये होगा कि भाई अब की बार जीतेंगे तो उसे पूरा करेंगे।
हाँ। हाँ हाँ हाँ
कहाँ पर छूटा है आपका कोई चीज़ पाँच साल में?
हाँ। और भी छूटा और जहाँ तहाँ मतलब छूटे हुआ है ये है अथी बासठ में तो उसका भी अब की में जीतेंगे तो या भी मतलब सब पूरा कर देंगे।
हम्म।
अभी लेकिन बहुत हुआ है काम बारसठ के बारसठ तो हम नहीं कर रहे हैं, ये तो हम नहीं कर रहे हैं, ये तो जनता मतलब देख रहे हैं आँख से जनता भी कहते हैं, मेरे कहने से कुछ नहीं ना होगा।
सौ में कितना प्रतिशत देना चाहेंगे तारा जी? सौ में कितना प्रतिशत देना चाहेंगे? सौ में इतना प्रतिशत काम हो गया, इतना प्रतिशत बाकी है। पूरा तो कोई कर नहीं पाता है, लेकिन आपसे जानना चाहेंगे।
हाँ हाँ नहीं हाँ तो हाँ पचहत्तर पचहत्तर परसेंट हाँ सब हाँ बाकी है हाँ।
पचहत्तर पर पच्चीस परसेंट बाकी है। रोशन जी हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे पाँच साल मम्मी का कार्यकाल कैसा रहा? आप साथ साथ रहे, जैसा कि हमको मालूम चला साये की तरह मम्मी के साथ थे, गाइड कहीं ना कहीं आप कर रहे थे। तो उससे पहले भी हम ये जानना चाहेंगे कि कहीं ना कहीं हमको लगता है कि आपने ही मम्मी को पुश किया कि भाई आप चुनाव लड़िए। कैसा रहा वो सफ़र, ज़रा सा पाँच साल पीछे जाए।
आ, सबसे पहले आ, Bihar news के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और बहुत खुशी हुआ कि आपने आ, हमारे आ, वार्ड नंबर बासठ में आकर और मेरी माँ का इंटरव्यू लिए और इस चैनल के माध्यम से जो भी हमारे श्रोता लोग हैं, जो भी लोग देखने वाले, सभी लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं बताना चाहूँगा ये पाँच साल का जो कार्यकाल रहा, सबसे पहले तो राजनीतिक से कभी कोई वास्ता नहीं था, मगर जब पापा सोशल वर्क करते थे तो हम लोग भी बोले कि नहीं आप पापा इतना सेवा किए हैं, तो एक बार जनता खुद पापा को बोले कि देखिए भैया आप इतना सेवा करते हैं, जो एक बार मौका लीजिए, आप जब कुछ है नहीं फिर भी आप अपने पॉकेट से इतना करते हैं, जब आपको कोई पद मिल जाएगा तो आप इसको और अच्छे ढंग से समाज सेवा करेंगे। तो बस यही जिम्मेदारी उठाते हुए पापा मतलब इस फील्ड में आए और जिसमें महिला आरक्षित इस ये वार्ड था, इसके कारण मेरी माँ श्रीमती तारा देवी जी वार्ड काउंसलर बनी। और सबसे बड़ा सहयोग वार्ड बासठ की सम्मानित जनता का, जिन्होंने अपने <clears throat> अपना पूर्ण विश्वास करते हुए अपनी भारी मतों से श्रीमती तारा देवी जी को विजयी बनाया। और ये पाँच साल का कार्यकाल में साढ़े चार साल बीत गया, पता ही नहीं चल रहा कि साढ़े चार साल हम लोग इतना अच्छे से काम किए हैं और आने वाले दिन में जो भी और काम बाकी है <clears throat> सब काम को अच्छे से करना है। और सही मायने में देखा जाए तो अभी हमारे पास बहुत सारी उपलब्धियां हैं कहने को, क्योंकि साढ़े चार साल में <clears throat> समय सीमा बहुत कम है, मगर काम जो हम लोग किए हैं ये दस पंद्रह साल जो पहले मतलब जो सोच भी नहीं सकते वो काम हम लोग करके बात है।
मम्मी के मुताबिक पचहत्तर प्रतिशत, आपके मुताबिक?
देखिए मेरे मुताबिक तो ठीक, माँ तो बता रही है कि हंड्रेड परसेंट तो पूरा कंप्लीट कभी नहीं हो सकता है, ये चीज़ तो कोई भी नहीं कर सकता, मगर हाँ कोशिश हमेशा रहती है कि सेवेंटी फाइव परसेंट काम अभी हो चुका है और आने वाले दिन में जो भी काम पेंडिंग है उसको जल्द से जल्द पूरा कर लिया जाएगा।
वो तो कोई नहीं बोल सकता। रोशन जी, पहली बार चुनाव में मम्मी उतरी थी आज से पाँच साल पहले, साढ़े चार साल पहले, और चुनाव में जीत भी दर्ज कर ली उन्होंने। तो कौन सा एक्स फैक्टर काम किया कि जनता ने इनको पसंद किया और अच्छे मतों से इन्होंने जीत हासिल की? कौन सा एक्स फैक्टर?
जी ऐसा देखा जाए तो हम लोग का बस एक ही चीज़ था कि हम लोग समाज सेवा करने के लिए उतर रहे हैं, ठीक है। हम लोग को बस एक यही मोटिव लेके था कि हम लोग जनता के बीच में जाना है और जनता के बीच में जनता के जो भी सुख दुख में जो भी उनका समस्या है उसका निदान करना है।
एक जनप्रतिनिधि होने के नाते एक वार्ड काउंसलर का सबसे पहला दायित्व होता है कि जनता से जितना लगाव वार्ड काउंसलर का होता है, शायद ही मतलब बहुत दूर दूर तक देखा जाए तो बहुत जनता लोग नहीं पहुंच पाते हैं ऊपर के जो भी <clears throat> बड़े नेता हैं।
जैसे विधायक उप विधायक पार्षद
जी हाँ, तो जन प्रतिनिधि जो वार्ड काउंसलर होते हैं, इनके पास जनता जब भी पहुंच जाए इनका दरबार हमेशा खुला रहता है। आप रात में आए, सुबह में आए, हमारा सुबह जनता के मतलब दरवाजे से ही होती है, खुलता है तो हम लोग के भाई हम लोग के पास अब समस्या जो भी है सब जनता दरबार तो हमेशा लगा रहता है।
जनता दरबार भी लगाते हैं।
हम लोग का संडे को भी अब मेरा ऑफिस ओपन रहता है, घर हमेशा चौबीस घंटा खुला हुआ है, फ़ोन नंबर हमेशा चालू है। जब भी आपको भी संपर्क करना चाहे, कोई भी समस्या हो, अपने माध्यम से हमें बताएं और इसका जल्द से निदान करने का पूरा कोशिश रहता है।
जी, पार्षदों को लेकर के अक्सर ये शिकायत रहती है कि लोग जो आसपास के जो लोग होते हैं वो फ़ोन करते हैं तो फ़ोन उठाते नहीं हैं, जनता की समस्या नहीं सुनते हैं, तो इस इस मामले में क्या कहना चाहेंगे?
जी ऐसा है कि <clears throat> देखिए ऐसा तो नहीं है, हमारे पास तो कभी भी कोई जनता अगर फ़ोन करती है तो सबसे पहले उसका रिस्पांस देना। दूसरा हमारे पास हमारा ऑफिस है, हमारा वार्ड कार्यालय है, हमारा घर है। उसके बाद हम क्षेत्र में खुद मेरी मेरी माँ श्रीमती तारा देवी जी, हमारे पार्षद प्रतिनिधि श्री उमेश मेहता और खुद मैं, इवन मैं बस यही कहना चाहूँगा कि जब भी किसी तरह कोई समस्या होता है हम लोग हमेशा वहाँ पे शामिल होते हैं और उस समस्या को जल्द से जल्द दूर करने का वादा करते हैं और उसको करने का पूरा निर्णय, पूरा प्रण लेते हैं कि किसी भी तरह से वो काम को हम लोग करें, पूरा करें, क्योंकि जनता को जो समस्या है वो समस्या मेरे लिए बहुत बड़ी है कि उसको जल्द से उस समस्या को निदान करना, ये मेरा दायित्व बनता है।
अभी क्या लग रहा है कि आपके वार्ड में मुख्य समस्या क्या है जिसे अब पूरा हो जाना चाहिए? अभी नहीं हुआ, चलो भाई अगले पाँच साल में पूरा कर दिया जाएगा, क्या लगता है?
ऐसी समस्या तो हमारा एक छटंकी नाला का था जो हमारा शिलान्यास हो चुका है। माननीय विधायक जी इसका खुद शिलान्यास किए हैं और नगर विकास ये पास हुआ हमारे नगर निगम के माध्यम से हुआ। माननीय महापौर महोदया, डिप्टी मेयर और बहुत लोग यहाँ पे आए थे और इसके लिए हम लोग बहुत दिन से प्रयास कर रहे थे कि मतलब हमारे वार्ड से छः वार्ड का पानी छटंकी नाला होते हुए जल्ला की ओर जाती है। तो होता क्या था कि जल्ला में कुछ अपना निजी किसान का ज़मीन था जिसमें सैकड़ों एकड़ ज़मीन में अभी नाला बना हुआ था, तो पानी का समस्या बहुत ज़्यादा था नाली का। तो अभी उसका शिलान्यास हाल ही में हुआ, उसमें काम लगा हुआ, वो जल्द से जल्द वो प्रोजेक्ट बड़ा मगर काम वो हो जाएगा।
चलिए, ये बड़ा चैलेंज था जिसे पूरा किया।
ये मेरा बहुत बड़ा चैलेंज, क्योंकि दस पंद्रह साल से इसके लिए बहुत लोग बोल भी रहे थे कि इसको बनाना बहुत ज़रूरी है। हम लोग इसके लिए प्रयासरत थे और ये सफलता हमारे कार्यकाल में मिला, सबसे बड़ी उपलब्धि हमारी यही है। और दूसरी बात देखा जाए तो हमारे हमारे पास दो तीन हाई हिल बोरिंग, साथ ही साथ दस समरसेबल बोरिंग, उसके बाद माननीय विधायक जी का कुछ योजना था जो हम लोग को मिला, बहुत खुशी हुई। और इसके साथ अभी हम लोग देखा जाए तो पटना नगर निगम की जब से माननीय महापौर श्रीमती सीता साहू जी जीत कर आई हैं, तो सबसे पहले तो स्मार्ट सिटी का दर्जा जो मिला हमारे माननीय महापौर के आते के साथ ही ये पटना नगर निगम को स्मार्ट सिटी का दर्जा भी मिला। और उनके आने के बाद ही देखा जाए तो पूरे पटना में <laughs> विकास की रफ्तार में चार पहिया जो बोलते हैं वो लग गया।
उनका सहयोग पूरा मिला।
उनका सहयोग पूरा रहा, हम हम लोग को मिला। और दूसरी बात देखा जाए तो अभी आप लोग देख रहे हैं कि जितना लाइट लगा है, डोर टू डोर कचरा कलेक्शन हो गया, और भी कई तरह की योजनाएं जो पटना नगर निगम अब खुद स्वयं कर रही है, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है पटना नगर निगम के लिए। क्योंकि पहले के जो भी पूर्व के जो काउंसलर लोग थे, जो भी लोग थे, वो लोग तो पटना नगर निगम को नरक निगम बनाए हुए थे। मगर जब से माननीय महापौर श्रीमती सीता साहू जी आई हैं, तब से उनके कार्यकाल में पटना नगर निगम चल रहा है और तब से माननीय पार्षदों का हाथ को मजबूती मिली और पटना नगर निगम बहुत अच्छे से काम कर रहा है।
जीत को लेकर के कितना आश्वस्त है, क्योंकि अब चुनाव नज़दीक आने वाला है, तो क्या लगता है जनता,
देखिए, जीत को लेके तो देखिए हम तो एक जनप्रतिनिधि, हम तो बस यही चाहेंगे कि भाई जीत तो हमारी सुनिश्चित है, मगर हाँ फिर भी आप लोग मीडिया के माध्यम से मैं बस आप लोग से यही रिक्वेस्ट करूँगा, हमारे वार्ड की जो भी सम्मानित जनता है आप उनका भी रिव्यू ले ले कि उनके पाँच साल का जो हमारा कार्यकाल रहा वो कैसा रहा औरों के हिसाब से। और दूसरी बात देखा जाए तो इस पाँच साल में क्या क्या उपलब्धियाँ हमने अपनी वार्ड की जनता के लिए की है और और क्या क्या होना, क्या क्या कमी है वो, ताकि हमको भी पता चले, ताकि हम भी उसको जल्द से जल्द पूरा कर सके।
ये जनता बताएगी।
ये तो जनता बताएगी। देखिए समय तो नज़दीक अब आने वाला है और वैसा हम लोगों को कोई घबराहट नहीं, जनता का जो डिसीजन वो सर्वमान्य है, जनता सबसे ऊपर है और जनता के कारण ही आज हम लोग इस पद पे हैं। और जनता जिसको चाहेगी वो जिसको बैठाएगी, जिसको चाहेगी जिसको हटाएगी। तो जनता का हाथ हमेशा मजबूत होना चाहिए। ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र की खूबसूरती यही है, अपना अधिकार का, अपने मतदान का प्रयोग करें और जिसको जो भी आप लोग को जिस हिसाब से लगे कि ये हमारे जनप्रतिनिधि बहुत अच्छा काम करे, उनको आप लोग उस पद के लिए उनको आप दें और उनको उनके हाथों को मजबूत करें, यही मेरा कहना है।
क्या लगता है तारा जी, इस बार जीत सुनिश्चित है, जनता का प्यार मिलेगा?
ज़रूर मिलेगा।
जरूर मिलेगा।
हाँ।
चलिए, हम भी उम्मीद करते हैं कि इनको जनता का प्यार जरूर मिले। तो ये थी, जी जी कुछ बोलना चाह रहे हैं।
एक एक हमारा जी हाँ, एक हमारा देखिए हम लोग जब आए थे यहाँ पे, एक हमारा टैग लाइन है वार्ड बासठ का, सेवा किया है सेवा
हाँ।
सेवा करेंगे।
करेंगे। ये हमारा पंच लाइन टैग लाइन जो कहिए पूरे वार्ड में नहीं, हर जगह पूरे पटना में ये हमारा टैग लाइन फेमस है, क्योंकि वार्ड बासठ का ही ये टैग लाइन निकला था जिससे हम लोग चुनाव जब स्टार्ट किए थे, क्योंकि सेवा पहले भी करते थे, सेवा अभी भी कर रहे हैं और सेवा करेंगे भी, ये हमारा टैग लाइन है।
हम्म। जब जब वार्ड पार्षद नहीं थे तब भी सेवा कर
तब
उस समय भी सेवा
रहे थे।
भी करेंगे। हाँ हाँ।
करते थे, अभी भी सेवा करें और आगे भी करेंगे।
करेंगे। हाँ।
पद ठीक है, पद अपनी जगह पे है, पद तो जनता दी है उसके लिए कोई, फिर सेवा अपने दिल से होता है।
सेवा अपना जगह पर है। हाँ।
ये सेवा का भाव हमारे दिल में रहता है और रहेगा भी हमेशा, यही बात।
तो ये पंच लाइन आपका जो था, सेवा कर, सेवा
सेवा
सेवा किया है सेवा
सेवा
क्या सेवा करेंगे
करेंगे।
किया है सेवा करेंगे,
करेंगे।
जी हाँ,
ये पूरा फेमस हो गया।
पूरा फेमस है।
पूरा फेमस है, आप कहीं भी आप इसको देखिएगा तो ये हमारा पंच लाइन है।
चलिए चलिए उम्मीद करते हैं कि सेवा इन्होंने किया है और सेवा करेंगे, आगे भी सेवा करें और जनता का प्यार इनको भरपूर मिलता रहे। तो ये थे वार्ड पार्षद तारा देवी, जो वार्ड नंबर बासठ की पार्षद थी, उनके बेटे रोशन जी थे, जो बता रहे थे कि किस तरह से इन्होंने विकास का कार्य किया है। कैमरा पर्सन अमित के साथ आसिफ सिद्दीकी, live bihar news.